नमस्कार दोस्तों आपके अपनी वैदिक एश्टो लाइफ यूटूब चैनल पर स्वागत हैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अक्टूबर दो हजार तेस में में रास वाले जातकों का महीना कैसा रहेगा अक्टूबर के महीने में आपको क्या क्या अपने जीवन में बदलाव देखने को मिलेगा अक्टूबर के महीने में ग्रह न च्छत्र आपको किस प्रकार से रिजल्ट देंगे क्या आप अच्छे रिजल्ट प्राप्त करने में सक्छम रहेंगे या फिर नहीं तो दोस्तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे की बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको समपूर्ण जानकारी देंगी दोस्तों वीडियो को आन तक जरूर देखें ताकि इसमें गह गई बाते आपको अच्छे से और इस पर समझ में आ सकें तो आई चलते हैं वीडियो की ओर दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि में रास्य वाले जातको का अक्टूबर दो हजार देश में आपका स्वास्त विद्यार्थियो के लिए कैसा समय रहेगा मीन रास वाले जातकों का प्रेम प्यार वैवाहिक जीवन आर्थिक जीवन पारवारिक जीवन कैसा रहेगा इसके साथ हम ये भी बात करेंगे आपका भाग करियर और व्यापर कैसा चलेगा दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे मीन रास के स्वामी कौन है मीन रास के स्वामी बनते हैं देब गुरू प्रिहस पर जो कि सेकंड हाउस में उपस्थित हैं तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि आपका स्वास्त कैसा रहेगा इस महीने तो अक्टूबर के महीने में आपको थोड़ा से अपने स्वास्त पर विसेश धियान देना है क्योंकि यहाँ पर आपको सेड़ दर्द की समस्या आँखों में दिकत हो सकती है और पेट से समब्द समस्या हो सकती है पैरों में जोडों में दर्द चिंता घवराहर जैसे समस्या हो सकती है तो इसलिए थोड़ा सा आप सतर करें बात की जब विद्यार्थियों के लिए कैसा समय रहेगा अक्टूबर 2023 में तो 5th house होता है आपके पढ़ाई लिखाई का और 5th house के मालिक बनते हैं चंद्रमा तो यहाँ पर चंद्रमा जो है हर सबा दो दिन में चेंज होता रहता है तो बिद्यार्थियों के लिए काफी दिक्कत रहेगी आपको अपने पढ़ाई में confusion देखना पड़ेगा और यहाँ पर आपका मन भी नहीं लगेगा लेकिन 17 अक्टूबर के बाद अगर आप कोई भी एक्जाम देते हैं तो दिक्कत होगी अगर उसकी पहले है तो ठीक ठाक है बात की जाए आपके प्रेम प्यार के बारे में कैसा रहेगा आपका प्रेम प्यार अक्टूबर 2023 में अक्टूबर के महीने में आपको अपने प्रेम प्यार में अच्छी परिणाम प्राप्त हो सकते हैं आपके बीच में काफी ज़्यादा प्यार रहेगा और अक्टूबर के महिने में आपका प्रेम प्यार बहुत ही अच्छा रहेगा वहीं बात किये जाए वैवाहिक जीवन के वारे में जो व्यक्ति साधी सुदा है उनका वेवाहिक जीवन कैसा रहेगा अक्टूबर 2030 में तो सेवंथ हाउस होता है आपके वेवाहिक जीवन का और सेवंथ हाउस के मालिक बनते हैं बुधिगरें और सेवंथ हाउस में ही विराजमान हैं तो यहाँ पर 19 अक्टूबर तक आपका वेभा जीवन बहुत ही अच्छा रहेगा फिर बुद्ध आपके एड हाऊस में आ जाएंगी तो यहाँ पर दिक्कत होगी क्योंकि एड हाऊस अच्छा नहीं माना जाता तो इसलिए आपका वेवाहिक जीवन अच्छा नहीं रहेगा बात की जाए आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा अक्टूबर 2023 में तो आपको अपनी पारिवारिक जीवन में प्रतिकोल इस्तिती देखने को मिल सकती है यहाँ पर आपको पारिवार में सुख की कमी महसूस प्रस्ट हाउस मिल साने और सिकंड हाउस में रहू के वजह से आपके घर में असांती का वातावरन फैल सकता है तो यहाँ पर थोड़ा सा परिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा आपको बात की जाए आपके आर्थिक स्थिक कैसे रहेगी अक्टूबर 2030 में तो इस महिना आपको पैसा कमाने के लिए काफी मुस्किलों का सामना करना पड़ सकता है के तो आपके एट हाउस में इस्तित है जिसके कारण आपको खर्चों में थोड़ी से ब्रिद्ध हो जाएगी तो यहाँ पर परिवार का गुजारा करने में थोड़ी से प्रॉब्लम देखने को मिलेगी बात की जाए आपका भाग करियर और प्यापार कैसा रहेगा अक्टूबर 2023 में तो भाग स्थान के मालिक बनते हैं मंगल जो की एट हाउस में बिराजमान है तो तीन अक्टूबर के बाद का समय अच्छा नहीं रहेगा तो यहाँ पर भाग से जुड़े कोई भी काम ना करें जैसे कि प्रॉपर्टी गारी बाहन या फिर कोई सुब मंगलिक कारें ना करवाएं वहीं बात की जाए आपके करियर के बारे में तो करियर के मालिक बनते हैं देपूर प्रिहस्पत जोकि सिकंड हाउस में बिराजमान है तो 30 अक्टूबर के बाद आपके करियर बहुत ही अच्छा हो जाएगा लेकिन उसके पहले का समय बहुत ही बेकार रहेगा बात की जाए आपके बियापार के वारे में कैसा रहेगा अक्टूबर 2023 में आपका बियापार तो अगर आप खुद का वेवसाय कर रहे हैं तो आपको अपने बियापार में काफी दिक्कतों से गुज़रना पड़ सकता है क्योंकि आपको काफी ज़्यादा लाप नहीं देखने को मिलेगा और जो आपका बियवसाय है काफी ज़्यादा कंपटीशन में चल रही है तो यहाँ पर आपको इतनी ज़्यादा फायदा देखने को नहीं मिलेगा लेकिन अक्टूबर के बाद आपको अच्छे रिचर्ड जरूर देखने को मिलेंगे तो दोस्तों यह आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आयों तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब एंड सेर कीजिए